तो ना hello friends, skill YouTube channel में आपकी स्वागत है। मैं आपका दोस्त वशिष्ठ हाजरा। दोस्तों, सारे दुनिया ने माना है कि कंटेंट is the key. तो मैं मानता हूँ कि मेरा वीडियो का जो क्वालिटी है वो बहुत घटिया है। हाँ ठीक है, मेरा जो वॉइस है वो बहुत घटिया है और मैंने यहाँ प्रेजेंटेशन भी बहुत घटिया है। तो माना दोस्तों, मैं अपना वॉइस में, प्रेजेंटेशन में बिल्कुल ध्यान नहीं देता हूँ, मैं कंटेंट में ध्यान देता हूँ। मैं आप लोगों को वो चीज़ पढ़ाता हूँ जो आपके लिए वाकई ज़रूरत है, ठीक है। तो तो ना मतलब मेरा जो वीडियोज़ है इसमें व्यूज़ भी कम आता है, ठीक है, बट मैं मानता हूँ अगर मेरा वीडियो देख के अगर तो ना किसी को भी वो काम में आए, सिर्फ ये ना एंटरटेनमेंट पर्पस में होके ना रह जाए, ठीक है, तो या कि उसका पीछे मैं ध्यान देता हूँ। चलिए, ये ना HEAT TREATMENT की सीरीज़ चल रहा है और मैं आपको जो क्वेश्चन करा रहा हूँ ये बेहद इम्पोर्टेंट है। मैं आपको ये बुक्स जहाँ से मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, उसका भी बता देता हूँ। ये बहुत कम दाम वाला बुक्स है और बहुत अच्छे क्वालिटी का बुक्स है। मैंने ठीक है इतने अच्छे बुक्स देखा नहीं हूँ, ठीक है। ये है रुक्मिणी प्रकाशन का ITI ट्रेड थ्योरी का बुक्स। सिर्फ ये यही नहीं, देखिएगा जैसे हर वीडियो का बाद कुछ क्वेश्चन ठीक ठीक इंग्लिश से आते हैं तो उसको मैं बलबीर सिंह से बनाता हूँ और कुछ स्पेशल क्वेश्चन का कलेक्शन मेरा ये दस साल की ट्रेनिंग सॉरी टीचिंग लाइफ के अंदर में है, वहाँ पे भी बहुत सारे क्वेश्चन कलेक्शन किया हुआ है, उसको मैं इंक्लूड करता हूँ। ये सारे सोर्स से जब आप कोई एक पर्टिकुलर चैप्टर का तैयारी करेंगे तो तो, तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बचता है कि जो आपसे मिस हो जाए। और ये सारे क्वेश्चन करते करते आपका एक कंटेंट के ऊपर डेप्थ डेवलपमेंट हो जाएगा। और मैं हर एक क्वेश्चन को जब पढ़ाता हूँ, ठीक है, उसके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो क्यों ये जो ऑप्शन सही है वो भी बताता हूँ, जिससे आप लोगों को टॉपिक को अच्छे से पता चल जाए। देखो, टॉपिक का बेसिक्स क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। आप कोई एक इधर ठीक है, रैपिड फायर राउंड की तरह हर एक क्वेश्चन को और आंसर बता के चले जाएंगे, वो सही तरीका नहीं है। इस टाइप ऑफ जो रैपिड फायर राउंड चलता है वो किस लिए चलता है कि मान लो कोई एक तो दूसरे जगह का बंदा, मतलब जिसको वो माने जिसको ना ITI से कोई लेना देना ही नहीं है, वो जब ITI की वीडियो बनाते हैं वो बिल्कुल इस तरह से बनाते हैं। चल चलिए माने से शुरू करते हैं। आप मैं मैंने आशा करता हूँ कि आप मेरे साथ जुड़े रहें, ठीक है, कि आपका भला हो जाए, यह यही मेरा उद्देश्य है। निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा लो कार्बन स्टील का सरफेस पर कार्बन की मात्रा बढ़ाई जा सकती है? ठीक, तो ये जो इसका आंसर हो जाएगा कार्बोराइजिंग, ठीक है। इसका जो आंसर है मैंने पिछले वीडियो में भी आपके साथ डिस्कशन किया था कि लो कार्बन स्टील को अगर हम हार्डनिंग करने की चेष्टा करेंगे, उसको गर्म करके और तेल में डालेंगे तो वो बिल्कुल हार्ड नहीं होगा। क्यों क्यों वो हार्ड नहीं होगा? क्योंकि उस लो कार्बन स्टील के अंदर इतना कार्बन नहीं है कि वो मार्टेनसाइट ग्रेन में कन्वर्ट हो पाए। तो जब तक मार्टेनसाइट ग्रेन में कन्वर्ट नहीं होगा वो हार्ड नहीं होगा, ठीक है। इसलिए उसको क्या करना चाहिए, उसको बाहर से उसकी सरफेस के अंदर में कार्बन की मात्रा बढ़ाना पड़ेगा। तो कार्बन की मात्रा बढ़ता है डिफ्यूज़न विधि से। हम लोग जब उसको एक कार्बन एनरिच एनवायरनमेंट के अंदर में रख के गर्म करते हैं तब वो बाहर से जो कार्बन है उस मेटल सरफेस के अंदर में घुस जाता है और उसका अंदर कार्बन की मात्रा को बढ़ा देता है, जिसके कारण वो हार्डनिंग HEAT TREATMENT में अलाउ करता है। तो बाहर से कार्बन घुसा के उसको हार्ड करने का जो प्रक्रिया है उसको कार्बोराइजिंग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, किसी कंपोनेंट को टफ और डक्टाइल कोर और हार्ड बाहरी सरफेस के साथ बनाने को कहते हैं। टफ और डक्टाइल कोर रहेगा और बाहरी सरफेस हार्ड रहेगा, उसको बोलेंगे केस हार्डनिंग, ठीक है। ये तो आप लोगों को अभी तक क्लियर हो गया होगा।
ठीक है, नेक्स्ट है, इस्पात में कार्बन की अधिक मात्रा मिला देने पर बढ़ जाती है कठोरता। ठीक है, ऑप्शन नंबर ई। तो कार्बन की मात्रा जितना अधिक होगा तो मार्टेंसाइट ग्रेन का टेट्रागोनालिटी उतना ज़्यादा होगा तो उसका हार्डनेस बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि बियरिंग का को बाह्य रूप से मजबूत करना हो तो कौन सी पद्धति अपनानी पड़ेगी? देखो, कोई चीज़ को बाह्य रूप से मजबूत करना हो मतलब बाहर लेयर हार्ड बनाना है तो प्रोसेस क्या हो जाएगा? कार्बोराइजिंग, ऑब्वियसली कार्बोराइजिंग। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए। स्ट्रक्चर ठंडा होने की दर को कंट्रोल करके प्राप्त किया जाता है। तो स्ट्रक्चर को ठंडा होने की दर मतलब ये, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा सॉर्बाइट। क्यों जी माने थे, क्यों क्यों सॉर्बाइट होगा? सॉर्बाइट जो ग्रेन स्ट्रक्चर है वो प्राप्त होता है टेम्परिंग HEAT TREATMENT से। ठीक है, तो टेम्परिंग HEAT TREATMENT में हम लोग क्या करते हैं, उसको सेकेंडरीली गर्म करते हैं और उसको धीरे धीरे ठंडा करते हैं। तो तो ठीक है, ट्रूस्टाइट और सॉर्बाइट प्राप्त होता। अगर बहुत धीरे धीरे ठंडा करेंगे तो सॉर्बाइट होगा उस केस में, अगर उस केस में जल्दी ठंडा करेंगे तो ट्रूस्टाइट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात के संरक्षण प्रतिरोध में वृद्धि करने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा chromium. Next question, high steel में कार्बन की मात्रा होती है। जो हाई स्पीड हाई स्टील मतलब जिसमें कार्बन की मात्रा ज़्यादा होता है उसको हाई स्टील बोलते हैं। आप इसको हाई स्पीड स्टील के साथ मिक्स मत कर लेना। हाई स्टील मतलब जिसमें कार्बन की मात्रा ज़्यादा, ठीक है, मतलब इस ये आप तो हाई कार्बन स्टील बोल सकते हैं। जनरली हाई कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा होता है 0.7 से 1.5 परसेंट। तो यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है 0.5 से लेके 1.5 परसेंट, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। किस स्ट्रक्चर में सीमेंटाइट कम पाया जाता है? तो सीमेंटाइट कम पाया जाता है पियरलाइट और फेराइट में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए एंड बी। तो नाम तो सॉर्बाइट में सीमेंटाइट होता है, ज़्यादा परिमाण होता है क्योंकि ये हार्ड स्ट्रक्चर है, और पैरालाइट और फेराइट सॉफ्ट स्ट्रक्चर है जहाँ पे कार्बन की मात्रा कम होती है। तो लोहा के अंदर में जनरली जो कार्बन होता है वो एफ ई थ्री सी का फॉर्म में होता है, और एफ ई थ्री सी को क्या बोलता है, सीमेंटाइट, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा है कि स्ट्रक्चर में सीमेंटाइट कम पाया जाता है, तो होगा ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें कार्बन की प्रतिशतता सबसे कम होता है? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मृदु इस्पात में। निम्न में से कौन सा कंपाउंड लिक्विड कार्बोराइजिंग के साथ में प्रयोग नहीं होता? तो लिक्विड कार्बोराइजिंग के के लिए प्रयोग नहीं होता सोडियम सल्फेट, ठीक है। सोडियम सल्फेट क्यों क्यों क्योंकि सो जहाँ पे सल्फर रहेगा वहाँ पे लो, लोहा का जो डिकम्पोजिशन है उसको बढ़ा देगा, उसका ब्रिटलनेस बढ़ा देगा और बहुत सारे फेलियर मेटल में आ जाता है जब उसके अंदर में सल्फेट का ग्रेन ढुकता है और या किसी भी प्रकार से सल्फर जाता है, तो सोडियम सल्फेट सॉल्ट का प्रयोग कभी नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस तापमान पर स्टील की आंतरिक बनावटों में परिवर्तन आरंभ होता है उसको बोलता है लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। मतलब हम लोग जब कभी लोहा को गर्म करते हैं, वो जब लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर तक पहुंचता है तब उसका जो फेराइट पैरालाइट उसके अंदर में होता है वो मार्टेनसाइट में कन्वर्ट होना शुरू करता है, सॉरी ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट होना शुरू करते हैं। और जब वो धीरे धीरे और उसको गर्म किया जाए, जब वो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर तक पहुंचता है तब उसका पूरा के पूरा बाकी सारे ग्रेन डिजॉल्व होके ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे पूछा है आंतरिक बनावट में परिवर्तन आरंभ कब होता है, वो होता है लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। और lower critical temperature and upper critical temperature के बीच जो रेंज होता है इसको बोलता है क्रिटिकल रेंज। तो अपर क्रिटिकल तापमान कितना होता है, यहाँ पे देखो जो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर है वो डिफरेंट कॉम्पोजिशन का स्टील के लिए डिफरेंट होता है, बट यहाँ पे कोई कॉम्पोजिशन नहीं बोला है। यहाँ पे एक तो वोलाटाइल क्वेश्चन पूछा है। ये ना क्वेश्चन भी ठीक ठाक नहीं लगता है क्योंकि उसका थोड़ा कॉम्पोजिशन बना बताना चाहिए था। चलो यहाँ पे जो तीनों में से देखो 723 तो हो नहीं सकता क्योंकि ये लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर है। 750 हो सकता है, 850 भी हो सकता है क्योंकि अपर क्रिटिकल जो टेम्परेचर वो वेरी कर, करता है 800 से लेके ग्यारह डिग्री सेंटीग्रेड तक। आपने अगर ठीक iron iron carbide equilibrium diagram को देखेंगे, जिसको टीटीटी डायग्राम बोलता है, टाइम टेम्परेचर ट्रांसफॉर्मेशन डायग्राम, उसमें देखिएगा पहले वो जो कार्ब जो है अपर क्रिटिकल टेम्परेचर के कार्ब 0.8 परसेंट कार्बन तक वो नीचे आ रहा है और 0.8 से लेके 1.5 परसेंट कार्बन तक वो फिर ऊपर चढ़ रहा है। तो ये ठीक है, इसका जो रेंज है पहले तो ज़ीरो से लेके 0.8 परसेंट कार्बन तक वो तो 800 डिग्री सेंटीग्रेड से साढ़े सात सौ तेईस डिग्री सेंटीग्रेड तक नीचे आएगा, फिर साढ़े सात सौ से लेके ऊपर तक तो ना ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो है 800 degree centigrade is the right answer. जिस बिंदु पर कार्बन आयरन में पूरी तरह से घुल जाता है उसको कहता है अपर क्रिटिकल टेम्परेचर। ये देखो वो जो जब हम लोग लोहे को गर्म करते हैं तब साढ़े सात सौ तेईस डिग्री सेंटीग्रेड में वो परिवर्तन होना शुरू होता है, जिसको लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर बोलता है। और लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर से हम धीरे धीरे जब उसको गर्म करेंगे, पहले थोड़ा सा उसका पहला कुछ जो उसका पुराना ग्रेन वो रहेगा और साथ साथ में वो ऑस्टेनाइट बनते रहेगा। फिर जब वो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर का ऊपर पहुंच जाएगा तब वो पूरे के पूरे जो स्ट्रक्चर है वो ऑस्टेनाइट में परिवर्तन हो जाएगा। तो ठीक है, यहाँ पे जब पूरी तरह घुल जाने की बात कर रहा है तो वहाँ पे कौन सा टेम्परेचर होगा, वो होगा अपर क्रिटिकल टेम्परेचर यानी upper critical point. Next question है, लोअर क्रिटिकल तापमान से लेकर अपर क्रिटिकल टेम्परेचर का मध्य का तापमान को क्या कहते हैं। मैंने ये डिस्कशन में इसका आंसर तो पहले ही बता दिया, ये हो जाएगा क्रिटिकल रेंज। ठीक है, और आपने अगर मेरे चैनल के साथ अभी तक जुड़े नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये सारे वीडियोस है आपकी जो ट्रेड की टॉपिक की वीडियो है और ये पूरा मैं आपको कराऊंगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।